होंडा कार्स अपने रिलाइबल इंजिन और लॉंग लास्टिंग परफॉर्मंस के लिए जाने जाते हैं होंडा सिटी, होंडा सिविक, होंडा अमेज ये कुछ फेमस कार्स है जो होंडा ने लॉंच किये जैसे सुजुकी कार्स में LXI, LDI, VDI ये वर्ट्स कार के फीचर्स के बारे में और कार पेट्रूल है या डीजल ये बताते हैं वेसे ही होंडा कार्स में EMT, SMT, SVMT, VMT, VXMT, ZXMT, SAT, VAT, SCVT, VCVT, VXCVT, ZXCVT ये वर्ट्स होते हैं ये वर्ट्स के पहले लेटर यानि E, S, SV, V, VX, ZX ये कार के मॉडल्स के बारे में बताते हैं यानि कार बेस वेरियंट है या टॉप वेरियंट, for example EMT ये वर्ड में E का मतलब है कि कार एक बेस वेरियंट है यानि लोवर वेरियंट S, V, ये उसके उपर के कैटेगरी में यानि मिड रेंज के कैटेगरी में आते हैं ऐसे ही VX, ZX का मतलब है कि कार एक टॉप वेरियंट है जिसमें सबसे ज़्यादा फीचर्स दिये जाते हैं और MT, AT, CVT ये कार के ट्रांस्मिशन के बारे में बताते हैं MT का मतलब होता है Manual Transmission, AT का मतलब होता है Automatic Transmission और CVT का मतलब होता है Continuous Variable Transmission I hope आपको Honda Cars के अलग-अलग variants के बारे में समझ में आया होगा अगर ये वीडियो आपको informative लगा तो वीडियो को like और चानल को subscribe ज़रूर करना तो मिलते हैं अगली वीडियो में